अगले सेगमेंट का विएपी शेर विएपी शेर यानि की वैल्यू इंवेट्मेंट्सम्न पिक फंडमेंटल लिहाथ से मोखे कहां पर दिखाई दे रहे हैं यह समझ लेते हैं और हमारे साथ विएपी शेर बताने के लिए पंकर्ष पांडे मौजूद है पंकर्ष पांडे मौजूद है पंकर्जी थांक यू समय देने के लिए अपना इटीना उस्वादेश को बताइए अज का व्याएपी शेयर क्या होगा जो मैं स्टाक रेक्मेंड करना चाहूंगा वो मयूर यूनिकोर्टर है यहाँ पर हमारा टागेट वाइस साथ सो रुपे का है इस कमनी में अगर स्टोरी के सबसे देखें तो यह कमनी टेक्निकल टेक्स्टाल डोमें में उपरेट करता है 50-60% जो सेल्स है और आटोमोटिव सेगमेंट जाता है 20-30% फुटवेर से आता और 20% करीब एक्सपोर्ट से आता है इसमें अभी जो आगे जाके में लगता है यह होगा कि जो आटोमोटिव एक्सपोर्ट वाना जो बिजनस है जो 20% से रुखता है वो सबसे इनका लुक्रेटिव बिजनस है यहाँ पर एक टॉप लाइन जो हम एक्सपेक कर रहे हैं 160 करोड उन्होंने FI 23 में कमी ने क्या था और आगे जाके 2026 तक करीब 600 करोड करेंगे अगर रीसेंट तीवाही के नतीजे देखें तो टॉप लाइन फ्लैट था उसकी वज़ए यह थी कि इनका जो US में जो OEM प्लैंट है वो हाँ पर हड़ताल चल रही थी प्लास फुट्वेर सेग्मेंट में भी थोड़ा म्यूटेड ऑफटेक था पर वो जो स्ट्राइक है वो अभी खतम हो चुकिया और कमनी हैं कर रहा है कि सेकेंड आप में आपको अच्छी पासी ब्रोड दिखेगी अच्छी चीज यह थी नंबर में कि माजिन प्रोफाइल उसके बाद में भी बढ़किया है करीब 300 विप्स का माजिन एक्पैंशन वाई-वाई-वाई बेसे पे और ओर ओर हमें लगता है कि कमनी करीब 17-18 परशंट का टॉप लाइन गोट करेगी यह 20 परशंट का बॉटम लाइन गोट करेगी कमनी डेट बिल्कुल नहीं है तो कमनी में अक्षली कैश है एक सरस्य है और करोड का और जो इनका कैश फ्लोव यील्ड है करीब 4 परशंट है वालेशन भी काफी अट्रेक्टिव है बिकाद यह कमनी 15 के मुल्टिपल पर भी अविलबल है और अमें लगता है कि इसको करीब 20 का मल्टिपल मिल सकता है उसके लिए हमें लगता है कि इसका टार्गेट पाइस साथ सो रुपए होना चाहिए तो एक साल के लिए साथ सो रुपए के टार्गेट फंडामेंटर्स आपको पंकर जी ने भी बताए पंकर जी धानकी सुमच समय देने के लिए यह स्टॉक सुझाने के लिए